नमस्कार दोस्तों सागत है आप सभी का वाइफेम सिक्यूर्टी में दोस्तों पिछले एपिसोड में हमने बात किया था NVR के बारे में और Standalone POE NVR के बारे में मैंने आपको बताया था जिसमें कि POE Switch की requirement नहीं होती है उसमें POE Switch inbuilt होता है लेकिन जब Standard NVR होते हैं उसमें POE Switch की requirement होती है चुकि अब POE Switch जो होता है वो काफी जरूरी है IP Camera Installation के लिए तो जब POE Switch की बात आती है तो कौन सा POE Switch हम purchase करें ये काफी जरूरी है समझना और आज का एपिसोड इसी पर आदारित है मैं आप सभी को ये बताऊंगा कि POE Switch कौन सा लेनी चाहिए और कौन सा POE Switch हमें avoid करना चाहिए किस तरह के Standard के POE Switch market में available है ये हम लोग जानेंगे आज के वीडियो में तो POE के बारे में ज्यादा evidence नहीं है तो जो POE Switch का price कम होता हम लोग उसे purchase करते हैं लिकन ये समझ लीजिए कि वो आपके लिए फायदेमंद है या नहीं है ये ज्यादा branded product हो चाहिए कम जो की जिनका brand जो है काफी कम नाम आपने सुना हुआ है उससे कोई मतलब नहीं है मतलब होता है किस स्टेंडर को वो POE Switch follow कर रहा है दीके दो तरह के स्टेंडर को use हो रहा है मार्केट में IEEE 802.3AF और एक है IEEE 802.3AT ये दो स्टेंडर है अगर दोनों स्टेंडर में जो difference है वो मैं आपको बताता हूँ दीके पहले अगर मैं बात करूँ तो output power supply की watt में तो IEEE 802.3AF में जो है लगभग 15 वाट का जो है output power supply होता है लेकिन अगर यही मैं IEEE 802.3AT को अगर use करता हूँ तो इसमें 30W तक का power supply जो output है वो ये POE Switch देता है तो दोनों में क्या फाइदा मुझे मुल जाएगा कि अगर मान लिजे कि आपका long distance है 100 मिटर के आसपास का distance है या थोड़ा प्लस है तो यहाँ यहाँ पर आप जो है यह 80 वाला जो है IEEE 802.3AT वाला यूज़ किजिए तो यहाँ पर आपको ज्यादा फायदा होगा लिखने आप 15-20 मिटर के अंदर में तो IEEE 802.3AF वाला भी यूज़ कर सकते हैं अगर मिनिमम पावर के मैं बात करूं तो IEEE 802.3AF वाले प्योई स्विच में जो है यह आपका मिनिममम 12.95 वाट है पावर सप्लाई लेकर अगर आप एट जी आपका IEEE 802.3AF यूज़ करते हैं तो इसमें आपका 25.5 वाट का जो है आउट आउट पूर्ट जो है मिनिमम मिलता है तो यह आपका मैक्सिमम जो पूरा जो डिफरेंस आप देख रहे हैं डेटा ट्रांसफ़र के साथ साथ जो है पावर सप्लाई में भी जो है काफी डिफरेंस होता है यह जो न्यू स्टेंडर्ड है वो 80 वाला है और पूराने स्टेंडर्ड जो है वो एफ वाला है यह और मैक्सिमम अगर करेंट के मैं बात करूं तो 350 मिली एंपियर 350 मिली एंपियर आपका IEEE 802.3AF जो है आउटपूट देता है लेकिन IEEE 802.380 अगर आप पर्चेस करते हैं तो इसमें आपका 600 मिली एंपियर जो है कि यहाँ पर जो है यह पावर जो है मैक्सिमम करेंट जो है यह प्योई स्विच ट्रांसफर करता है तो यह सार क्या हुआ का हो किसी भी ब्रेंड का हो तो इसमें आपको यह समझना बहुत ही ज़रूरी है कि यह जिए आप उनके description में जरूर जाए चाहें आप online पर्चेस कर रहे हैं चाहें आप offline पर्चेस कर रहे है कि कॉन से standard को जो है फॉलो किया गया है इस प्योई स्विच में IEEE 802 2.3 AF या IEEE 802.380 यह कौन सा फोलो किया गया और अभी कुछ लेटेस्ट जो अप्योई स्वीच आ है उसमें तो आउटपूर्ट सप्लाई जो है 60 वाट तक का भी आ चुका है जो कि 80 वाले में 30 वाट तक का था तो काफी जो है इंप्रूव इंप्रूवाइज हो रहा है इस स स्वीच, IP Camera, NVR, Network Video Recorder, Wireless Camera, Wireless NVR यह सारे मार्केट में जो है काफी जल्दी से आने वाले हैं और मार्केट को काफी अच्छी तरह से इसमें जो है काम होगा इन सारे सेक्टर में इसलिए आपने अगर मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर द दिजेगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जूरूर कर दिजेगा धनिवाद